dosto RBI ने देश में लॉन्च कर दिया है e-rupee यानी कि Digital Rupee को। अब ये Digital Rupee है क्या, वैसे तो आप लोगों ने अभी तक न्यूज़ देख ली होगी, आपको पता चल गया होगा, लेकिन अगर आप लोग समझ नहीं पाए ठीक से कि है क्या चीज़, क्योंकि काफ़ी लोग इसको cryptocurrency भी समझ रहे हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं cryptocurrency नहीं है और ये यूपीआई से कितना अलग है और ये कैसे काम करता है, कैसे ये आपको मिलेगा, मतलब इसकी पूरी बेसिक डिटेल जो कि अभी तक गवर्नमेंट के पास से आई है वो आपको आज की वीडियो में batane wala hun और किन किन जगह पे इसको लॉन्च किया गया है और किन किन बैंक्स के यूजर्स को ये मिलने वाला है और कैसे मिलेगा, बात करेंगे आज इन्हीं सभी टॉपिक्स के बारे में। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। दोस्तों पहले तो ये हमारा जो e-rupee है इसको e-rupee के नाम से बोला जाता है, आप इसको Digital Rupee बोल सकते हैं और इसको आप CBDC भी बोल सकते हैं। CBDC का मतलब Central Bank digital currency, ये इसका पूरा नाम है। वैसे ऑफिशियल नाम तो CBDC ही है, लेकिन इसको लोग Digital Rupee या e-rupee भी बोल रहे हैं, तो आप वो भी बोल सकते हैं। तो आप लोगों का सबसे पहला क्वेश्चन क्या भाई ये cryptocurrency है? तो ये एक cryptocurrency नहीं है दोस्तों। सबसे पहली बात तो कि जो हमारा e-rupee है यानी कि digitalcurrency जो हमारा है ये cryptocurrency नहीं है, क्योंकि cryptocurrency जो होता है उसकी जो वैल्यू होती है वो फ्लैक्चुएट होती रहती है। जैसे कि मान लीजिए आज एक cryptocurrency, कोई भी cryptocurrency आज उसकी कीमत ये है, हो सकता है कल कल या फिर अभी एक घंटे बाद उसकी कीमत ऊपर चली जाए, नीचे चली जाए, लेकिन जो हमारा digital rupee है इसकी कीमत ऊपर नीचे नहीं जाएगी। इसकी कीमत जैसे एक फिजिकल रुपी जो हमारा होता है, एक रुपया आपके पास है अगर, तो एक डिजिटल जो कॉइन है या फिर जो हमारे पास digital rupee है उसकी कीमत भी एक रुपीज़ होने वाली है। यानी कि जो फिजिकल आप पैसे यूज़ करते हैं, जो नोट्स आपके पास हैं, जो सिक्के हैं, उसी के बराबर उसकी कीमत होने वाली है, कभी भी ऊपर नीचे नहीं होगी। तो एक तरह से जो फिजिकल नोट्स आपके पास हैं उसी का एक डिजिटल डिजिटल रूप उसको आप बोल सकते हैं, जो कि digital rupee में आपको देखने के लिए मिलने वाला है। अब इसको लॉन्च क्यों किया गया है और इसके फ़ायदे क्या हैं? आपको पता है हमारा देश डिजिटल इंडिया की तरफ बढ़ रहा है और ऐसे में हमारे जो रुपीज़ हैं उनका भी डिजिटल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब धीरे धीरे इस चीज़ को लाया जा रहा है, pilot project में इसको लॉन्च किया गया है। अब इसको लाने के देखिए कुछ फ़ायदे होंगे, जैसे कि देखिए जो हमारी करेंसीज हैं उनको जो छपते हैं, हमारे नोट छपते हैं, तो उनको जो छापने की जो कॉस्ट लगती है वो कम हो जाएगी। उनको जो फिर आ, हमारा ट्रांसपोर्टेशन का सिस्टम है, मतलब ट्रांसपोर्ट करना उन सब चीज़ों को, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा कमी आएगी, मतलब कि जो लागत उसमें लगती है उसमें और ज़्यादा कमी आएगी। और इसके और ज़्यादा जो फ़ायदे हैं ना वो आपको फ्यूचर में देखने के लिए मिल जाएंगे जब ये चीज़ पूरी तरह से लॉन्च हो जाएगी, जब इसको यूज़ करोगे ना तो आप कुछ समझ जाओगे इसके फ़ायदे हैं क्या। बाकी मैं आपको आगे की वीडियो में batane wala hun कि कैसे काम करता है। दोस्तों मैं आप लोगों को ये बताऊं कि कैसे काम करता है, उससे पहले एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर दूं कि यूपीआई का और इसका कोई मेल नहीं है, दोनों बिल्कुल अलग चीज़ें हैं। अगर कोई आपसे ये बोलता है कि दोनों सेम ही है, थोड़ा बहुत फ़र्क है, तो भाई सेम नहीं है, क्योंकि यूपीआई क्या है, यूपीआई एक ऐसा इंटरफेस है जिसके जरिए आप पेमेंट करते हैं। आपको एक तरह से मीडिएटर का काम करता है यूपीआई, ठीक है, आपसे पैसे लेता है और वो जैसे मान लीजिए आप गूगल पे यूज़ कर रहे हैं, गूगल पे की यूपीआई यूज़ कर रहे हैं, तो गूगल पे क्या करता है कि आपके बैंक से पैसे लेके जिसको भी आप पेमेंट कर रहे हैं, किसी सामने वाले को पेमेंट सेंड कर रहे हैं, किसी मर्चेंट को सेंड कर रहे हैं या फिर कोई शॉपिंग कर रहे हैं वहाँ पेमेंट कर रहे हैं, तो उसका काम है मीडिएटर की तरह आपसे पैसे लेके वहाँ पैसे देना। तो यूपीआई कुछ इस तरह काम करता है। लेकिन जो digital rupee है वो अपने आप में करेंसी, एक पैसा है अपने आप में, डिजिटल पैसा आपके पास में है, आप उसे डिजिटल पैसा बोल सकते हैं। तो दोनों चीज़ें बिल्कुल अलग हैं दोस्तों। तो RBI ने इसको एक दिसंबर से लॉन्च कर दिया pilot project में चार जगह पे। चार जगह कौन कौन सी हैं? दिल्ली, मुंबई, बेंगलुरु, भुवनेश्वर। तो इन चार जगह पे इसको लॉन्च किया गया है pilot project में और चार बैंक के यूजर्स को ये मिलने वाला है, यानी कि चार बैंक के कस्टमर्स को मिलने वाला है। पहला बैंक है एसबीआई, दूसरा है आईसीआई, तीसरा है येस बैंक और चौथा है आईडीएफसी बैंक। तो इन चारों बैंक के जो यूजर्स हैं उनको ही मिलने वाला है। अब आपके उनमें क्वेश्चन होगा क्या ये सभी को मिलेगा? आपको क्लियर कर दूं ये बात कि सभी को नहीं मिलने वाला है, इनवाइट बेस होगा। जैसे जियो का <laughs> फाइव जी है ना, इनवाइट बेस मिल रहा है, तो ये भी कुछ ऐसे ही इनवाइट बेस मिलने वाला है। ये बैंक्स आपको अगर इन्वाइट करते हैं, आप इनमें से किसी बैंक के यूजर हैं तो ये आपको इन्वाइट करेंगे मैसेज के थ्रू या ईमेल के थ्रू, और तब जाके आप इसको यूज़ कर पाएंगे। अब यूज़ कैसे होगा, देखिए आपको इन्वाइट करेंगे कि आप इसको यूज़ कीजिए, तो उसमें जो प्रोसेस है, अभी देखिए RBI ने इतना कुछ क्लियर है, कंफर्म नहीं किया है कि इसका कोई अलग से ऐप होगा Digital Rupee का, या फिर जो बैंक की एप्लीकेशन है इन्हीं में आपको एक सेक्शन दिख जाएगा। तो ये सब बातें तो आपको तभी पता चलेगी जब आपको इन्विटेशन मिल जाएगा Digital Rupee यूज़ करने का। तो दोस्तों जैसे इन्विटेशन ये आपको मिलेगा ऐसे इन्विटेशन मर्चेंट्स को भी मिलने वाला है, यानी कि जो मर्चेंट्स हैं उनको इन्विटेशन मिलेगा और फिर उनको भी क्यूआर कोड वगैरह दिया जाएगा जिस पे आप अपनी Digital Rupee या फिर ई रुपीज़ की पेमेंट कर सकते हैं। अब बात करते हैं ये काम कैसे करता है। देखिए बड़ा सिंपल सा एक इसका तरीका है। अभी मैं आपको बताता हूँ ये होता क्या, थोड़ा सा और आपको डिटेल में बता देता हूँ, आप समझ जाएंगे शायद ये क्या चीज़ है। देखिए आपके पास एक वॉलेट होगा जिसे आप ई वॉलेट मतलब ई रुपीज़ का डिजिटल वॉलेट आप बोल सकते हैं, चाहे वो किसी बैंक की एप्लीकेशन में आपको दिया जाए या फिर इनकी वेबसाइट पे या फिर अलग से एप्लीकेशन हो इसकी। I think शायद अलग से हो सकती है एप्लीकेशन, अभी इतना कुछ कंफर्म नहीं है। तो आपके पास एक वॉलेट होगा Digital Rupee का, तो आपने अपने बैंक से पैसे वॉलेट में ऐड कर लिए, ठीक है। उसके बाद में आप उस Digital Rupee को उस वॉलेट से कहीं भी पेमेंट कर सकते हैं जहाँ पे वो एक्सेप्टेड है। जैसे कि मान लीजिए किसी मर्चेंट के पास एक्सेप्टेड है, आप उसका क्यूआर कोड स्कैन करेंगे और पेमेंट उसको सेंड कर देंगे। अब यहाँ पे हुआ क्या, यहाँ पे ये हुआ कि आपके बैंक को ये पता है कि आपने जो पैसे हैं वो अपने डिजिटल वॉलेट में या फिर Digital Rupee वॉलेट में डाल दिए हैं, ठीक है। बैंक को सिर्फ इतना पता है। अब बैंक को ये नहीं पता कि आपने वॉलेट से पैसे किसी मर्चेंट को पे किए हैं या फिर किसको पे पे किए हैं, बैंक को ये नहीं पता। जैसे कैश काम करता है, देखिए मान लीजिए आपने अपना एटीएम एटीएम मशीन में डाला, आपने पैसे विड्रॉ किए पाँच सौ रुपीज़, ठीक है। तो आपके बैंक को पता है कि आपने पाँच सौ रुपये निकाल लिए, लेकिन आपके बैंक को फिर ये नहीं पता कि आपने पाँच सौ रुपीज़ का क्या किया, आपने उसकी शॉपिंग की, आपने आ, कुछ उसको सामान खरीद लिया, किसी को दे दिए, बैंक को कुछ नहीं पता। तो ऐसे ही काम करता है Digital Rupee. ये पी टू पी काम करता है और पी टू एम काम करता है। पी टू पी का मतलब पर्सन टू पर्सन और पी टू एम का मतलब पर्सन टू मर्चेंट, यानी कि बैंक का इसमें कोई भी आ, लेना देना है नहीं बीच में। लेकिन यहाँ पे अगर हम बात करूँ यूपीआई की, तो जैसे कि मैंने आपको बताया वो एक तरह का मीडिएटर है। तो आप यूपीआई के थ्रू किसी को भी पेमेंट करो भाई, चाहे आपकी शॉपिंग करो, किसी दुकानदार को पेमेंट करो, कहीं कपड़े खरीदो, कहीं सब्जी खरीदो, तो बैंक में वो ट्रांजेक्शन आ जाता है, बैंक को पता चलता है कि आपने पेमेंट इस मर्चेंट को की है, इस जगह पे की है। तो ये बहुत बड़ा डिफरेंस है। I think आप लोग अब समझने में थोड़ा आपको ईजी रहा होगा कि होता क्या है। तो कुल मिला के बात यह है कि जो Digital Rupee है या फिर e-rupee है ना, या फिर CBDC जो भी चीज़ है ये ये एक तरह का digitalcurrency है, यानी कि आपके पास जो पैसे होते हैं एक तरह के आपके पास पैसे ही हैं आपके पास, लेकिन वो डिजिटल फॉर्म में है, बस that's all. इतना ही समझ लिया कि डिजिटल फॉर्म में है, है ना। और आपका जो कैश होता है, मान लीजिए पाँच सौ रुपये आपके पास है और पाँच सौ आपके डिजिटल वॉलेट में है, यानी कि डिजिटल रुपीज़ में, तो आपके पास टोटल हज़ार रुपये हो गए हैं। और कैश का झंझट खत्म करने के लिए इस चीज़ को लाया जा रहा है। I think एक अच्छी चीज़ हो सकती है।
और बहुत जल्द शायद हो सकता है आने वाले टाइम में यूपीआई का यूज़ लोग कम कर दें और इसका यूज़ काफ़ी बढ़ा दें। अब आप लोग बोलोगे भाई वॉलेट वाला सिस्टम तो पेटीएम के अंदर भी है, लेकिन दोस्तों पेटीएम में क्या चीज़ है, पेटीएम में आपके पास यहाँ पे लिमिटेशन आपको मिल जाती है देखने के लिए कि आप इतने कर सकते हैं महीने में, दिन में इतने कर सकते हैं, या फिर वॉलेट में इतनी लिमिट है, लेकिन इसमें कोई लिमिट नहीं होगी। अब हो सकता है फिलहाल में अब जैसे इसको pilot project में लॉन्च किया जा रहा है तो कुछ लिमिट लगा दें, लेकिन इसमें कोई लिमिट नहीं रहने वाली है वैसे। और बाकी जो चीज़ें हैं जो इसके बेसिक डिटेल्स ही मैंने आपको बता दी हैं, लेकिन आगे जो इसकी डिटेल्स निकल के आती हैं वो इसको लॉन्च होने के बाद में ही आएंगी, तभी आपको पूरा क्लियर समझ में आ पाएगा। लेकिन मैंने कोशिश की आपको बेसिक सी चीज़ें इसकी समझा दूं कि digital rupee होता क्या है। सो गाइस आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। I hope आप लोग समझ गए होंगे digital rupee होता क्या है या फिर e-rupee होता क्या है। अगर आप लोग समझ चुके हैं तो इस वीडियो को भाई शेयर कीजिए अपने रिलेटिव्स के साथ में, अपने फ्रेंड्स के साथ में, सबके साथ में शेयर कीजिए, ताकि उन लोगों को पता चले कि एक digital rupee या फिर e-rupee नाम का भी कुछ ऐसी चीज़ है जो लॉन्च होने वाली है, जो कि काफ़ी बेहतरीन चीज़ है या फिर लॉन्च हो चुकी है, ताकि हो सकता है उनके पास वो इन सिटीज़ में रहते हैं, उनके पास इन इन बैंक्स में, यानी कि जो चार बैंक मैंने आपको बताया इनमें उनका अकाउंट हो, इनके वो कस्टमर हो और उनको इन्विटेशन भी मिल जाए। तो यूज़ कैसे करेंगे जब उनको पता ही नहीं होगा, तो उनके पास वीडियो को शेयर कीजिए और ताकि सब लोग को पता चल सके कि डिजिटल रुपीज़ नाम की कोई चीज़ आ रही है जो कि आर बी आई लेके आ चुका है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर भी करना। आपका कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है तो मुझे कमेंट करना नीचे कमेंट बॉक्स में। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। मिलूंगा आपसे ऐसी किसी नेक्स्ट टेक वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।